Welcome back to my channel. तो चलिए आज हम बनाते हैं बिहार की, बिहार और UP का प्यार litti chokha, जो भी एकदम ऑथेंटिक तरीके से। आज से पहले ये recipe आपने कभी ट्राई नहीं की होगी, तो अगर आपने कभी ये recipe ट्राई नहीं की होगी तो ज़रूर ट्राई करना। और मेरी recipe पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। आज हम बनाएंगे एकदम बिहार और UP की प्यार ऑथेंटिक तरीके से, वो भी चीज़ litti chokha. आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। तो मेरी recipe आप लोगों के पसंद आए तो आप लोगों को फिर से याद दिला देती हूँ कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं और इसे बनाना एकदम इजी है, आप बेसिक से सामानों से आप इसे बना सकते हो। तो हम मैंने ले लिया है ये आटा, करीब वन के जी आटा है। आप अपने हिसाब से बनाना जितना आपको बनाना है। तो मैंने आटे ले लिए हैं, घर के नॉर्मल आटा है। उसमें एक टेबल स्पून इसमें अजवाइन, अजवाइन को थोड़ा सा हाथों पर क्रश करके डालेंगे ताकि स्वाद अच्छा आता है। और आधी छोटी चम्मच इसमें नमक ऐड करेंगे और एक बड़ी चम्मच इसमें हम तेल ऐड करेंगे। तेल ऐड कर देंगे एक या डेढ़ चम्मच इसमें हम तेल ऐड कर देंगे और इसे मोइन कर लेंगे दोनों हाथों से। इसे मोइन हम इसलिए करते हैं ताकि एकदम सॉफ्ट आटा हो और एकदम क्रिस्पी बने। तो अब थोड़ा सा पानी डालकर इसमें हम इसे हार्ड डो तैयार कर लेंगे। litti के लिए हमेशा याद रखिएगा कि आता है तो इसलिए हमें हार्ड डो तैयार करना पड़ता है। आटे गूँथिएगा तो एकदम हार्ड सॉफ्ट नहीं गूँथना है क्योंकि हमें इसे तलना नहीं है, इसे हम कुकर में बनाएंगे। तो थोड़ा सा हाथों में तेल लेकर आटे गूँथ चुके हैं हम, थोड़ा सा तेल हाथों में लेकर इसे सॉफ्ट कर लेते हैं। सॉफ्ट कर लेंगे। अब इसे हम ढक कर हम इसे साइड में रख देते हैं। अब चलिए अब हम स्टफिंग तैयारी कर लेते हैं। तो स्टफिंग के लिए हमें चाहिए सत्तू। तो मैंने 250 ग्राम ये सत्तू लिए हैं। आप इसे किसी भी स्टोर से ले सकते हो, मार्केट में आसानी से मिल जाता है, तो आप इसे आराम से ले सकते हो। तो अब हम ये 250 ग्राम है, इसका क्वांटिटी 250 ग्राम है। इसमें डालेंगे हम कुछ हरी चीज़ें, जिससे कि लगभग 20 से 25 लहसुन की कली और एक इंच मैंने अदरक को कूट लिया था। एक इंच अदरक के टुकड़े को मैंने कूट लिया था। और ये हरी मिर्च है, हरी मिर्च करीब सात से आठ। इसमें अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च कम कर देना ताकि तीखा ना लगे। और इसे बारीक एकदम काट लेंगे। काट लेने के बाद इसमें हम प्याज भी ऐड करेंगे। प्याज को भी एकदम बारीक लेना है, एकदम पतला पतला सा, ताकि स्टफिंग फटे ना। अब हम इसे सभी को मिक्स कर देंगे।
और थोड़ा सा इसमें लगभग तीन चार चम्मच इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया। हरा धनिया ज़रूर डालिएगा, इससे स्वाद बहुत अच्छा आता है। इन सबको हम मिक्स कर देंगे। मिक्स कर देंगे अच्छी तरीके से ताकि सत्तू के साथ ये सब मिक्स हो जाए। और वो आधी छोटी चम्मच हम ऐड करेंगे इसमें अजवाइन, आधी छोटी चम्मच अजवाइन। अजवाइन को क्रश करके हाथों पर डालेंगे और कलौंजी जिसे भी बोला जाता है, आधी छोटी चम्मच वो भी इसमें ऐड कर देंगे। इन सबसे स्वाद बहुत अच्छा आता है और स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर दें। नमक मैं डेढ़ चम्मच इस डाला है तो आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इन सबको मिक्स कर देंगे। मिक्स करके हम चार से पाँच चम्मच इसमें हम नींबू ऐड करेंगे। नींबू ऐड ऐड कर देंगे, नींबू का रस, या फिर आपके पास नींबू अगर ना हो तो नींबू का अचार होता है या फिर आम का अचार, वो इसमें ऐड कर देंगे। नींबू ऐड कर देंगे चार पाँच चम्मच ताकि जो खट्टा लगता है ना तो बहुत अच्छा लगता है। तीन चार चम्मच इसमें ऐड करेंगे सरसों का तेल। सरसों का तेल ऑथेंटिक टेस्ट लाता है तो आप लोग सरसों का तेल तीन चार चम्मच इसमें ज़रूर ऐड करना। तो तीन कर देंगे, एकदम ऑथेंटिक टेस्ट बहुत अच्छा लेकर आता है सरसों का तेल। अब हम इन सबको अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर देंगे और हमारा स्टफिंग रेडी हो चुका है। हाथों से मसल मसल कर एकदम अच्छी तरीके से इसे मिक्स कर देंगे ताकि स्टफिंग अच्छा हो जाए, चारों तरफ से ये मिक्स हो जाए। स्टफिंग रेडी हो चुका है। अब हम थोड़ा सा हाथ पर ऐसे लेकर टेस्ट कर लेंगे। नमक कम या ज़्यादा हो, कम हो तो हम इसमें डाल सकते हैं। अब हम इसे साइड में रखते हैं। तो इसके साथ खाने के लिए, litti के साथ खाने के लिए चोखा तो बनता ही है। तो आप बड़ा वाला भरता वाला बैगन आता है वो भी बन ले सकते हो। मेरे पास यही अभी फ़िलहाल था तो मैंने इसमें इसमें दो तीन कट लगा देना है, ज़्यादा नहीं लगाना है। इससे ये फ़ायदा होता है कि दिख जाता है कि इसमें कीड़े वगैरह नहीं हैं। पहले बैगन को अच्छे से धोकर कपड़े से पोंछ लेना है। इसमें हरी मिर्च डाल देंगे और लहसुन को तीन चार कली, इससे कि जब लहसुन और हरी मिर्च बैगन में पका है तो इसका बहुत ही ऑथेंटिक टेस्ट लाता है, अच्छा टेस्ट आता है इसका। तो इसी के साथ हम डाल देंगे लहसुन और हरी मिर्च, इसमें सात से आठ लहसुन और दो तीन हरी मिर्च इसमें मिक्स कर देंगे दोनों में। दोनों बैगन को इसी तरीके से हम कट लगा देंगे और इसमें हरी मिर्च लहसुन डाल देंगे। वैसे तो गांव में लोग आग पर पकाते हैं, लेकिन हम इसे डायरेक्टली ऐसे जाली आता है इसी पर हम गैस पर पकाएंगे।
इस गैस को लो कर देंगे, लो फ्लेम पर हम इसे उलट पुलट करके पका लेंगे ताकि ये सिक जाए चारों तरफ से। ये उलट पुलट करके हम पका लेंगे। जैसे पक जाता है एकदम सॉफ्ट हो जाता है। तो देखिए ये पक चुका है। पकने में टाइम नहीं लगता है, ये झटपट पक के रेडी हो जाता है। अब गैस को करेंगे बंद, ठंडा होने देंगे इसे। ठंडा हो जाने के बाद हम इसके छिलके निकालेंगे। तो ठंडा हो चुका है। अब हम इनमें का लहसुन और हरा मिर्च, लहसुन हरा मिर्च इनमें का निकाल देंगे और इसके छिलके भी हम उतार देंगे। छिलके आराम से उतर जाते हैं। अब एक बाउल लेंगे, बाउल में डालेंगे जो बैगन था वो, और लहसुन को जो हमने बैगन में पकाया था उसको भी हम इसी में कट करके डाल देंगे और जो हरी मिर्च हमने पकाया था उसको भी हम इसी में कट करके डाल देंगे। मैंने अलग से दो हरी मिर्च को एकदम बारीक काट लिया था, उसको भी इसमें ऐड कर देंगे। मैंने पहले ही टमाटर को दो पका लिया था, दो टमाटर को, तो इसमें भी हम इसमें ऐड कर देंगे। अभी हम इसे नमक डालकर स्वाद के अनुसार, मैं आधी छोटी चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ, स्वाद के अनुसार ही डालिएगा। और एक चम्मच हरा धनिया पत्ता इसमें डालकर हम इसे मैश कर देंगे। अगर आपके पास मैसर हो तो मैसर से मैश कर दो या फिर किसी कटोरी या गिलास से, तो इसे मैश कर देंगे अच्छे से ताकि ये मिक्स हो जाए चारों तरफ से। बैगन इतना अच्छे से पक जाता है कि इसे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है मैश करने में। अब हमारा बैगन का भरता बन के रेडी हो चुका है। तो चलिए अब हम बनाते हैं litti. तो litti हम थोड़ा अलग तरीके से बनाएंगे, एकदम ऑथेंटिक अलग तरीके से। तो litti को हम बनाने से पहले हम लेंगे चीज़, क्योंकि हम इसमें चीज़ litti बना रहे हैं। तो हम चीज़ को एकदम छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर देंगे। अगर आपको ज़्यादा चीज़ खाना पसंद है तो आप बड़े-बड़े टुकड़े भी इसमें डाल सकते हो, लेकिन मैं इसमें सिर्फ टेस्ट के लिए चीज़ ऐड कर रही हूँ। तो आप इसमें मार्केट में अवेलेबल होता है चीज़, आप ले सकते हो आराम से। तो चीज़ को साइड में रख देंगे। अब हमने जो आटा गूँथा था वो भी हो चुका है। तो सबसे पहले एक छोटे से लोइये बना लेंगे इसका, इस तरीके से, इस तरीके से लोइये बना लेंगे एकदम गोल। और बीच में दोनों अंगूठे साइड में चारों उंगली को ऐसे रखकर स्टफिंग भरने के लिए एकदम कटोरी के जैसा डो को बना लेंगे हम इस तरीके से। बीच में अंगूठा रखकर और साइड साइड से चारों उंगली रहेगा तो ये एकदम कटोरी के जैसा बन जाता है। अब जो हमने स्टफिंग तैयार किया था उस स्टफिंग को डालेंगे इसमें। तो एक चम्मच स्टफिंग डालेंगे और एक स्लाइसेस चीज़ का, और ऊपर से एक चम्मच और इसमें स्टफिंग ऐड कर देंगे। अब चारों तरफ से आटे को लोइये लेकर इस तरीके से इसका स्टफिंग को लॉक कर देंगे, लॉक कर देंगे। जो साइड से जो ऊपर का ये वाला परत ऊपर से जो बचेगा उसको हम कट करके निकाल देंगे और ऐसे हाथों पर घुमाते हुए ऐसे एकदम गोल बना देना है, एकदम राउंड, एकदम गोल इसे बना देंगे, क्योंकि हमें इसे कुकर में बनाना है। तो अब हम साइड में रख देंगे। ऐसे ही हम गोल बना बना कर ऐसे ही देख सकते हैं, इसे कटोरी के जैसा इसे गोल बना बनाकर इसमें स्टफिंग भर देंगे। एक चम्मच स्टफिंग रखेंगे और एक चीज़ के स्लाइसेस। अगर आप ज़्यादा चीज़ खाना पसंद करते हो तो चीज़ इसमें ज़्यादा डाल सकते हो ताकि स्टफिंग के अंदर दिखे, लेकिन मैं एकदम थोड़ा सा चीज़ ऐड कर रही हूँ क्योंकि स्टफिंग के अंदर ये इतना मेल्ट हो जाएगा, दिखेगा भी नहीं कि चीज़ कहाँ है। इतना कम मैं चीज़ इसमें मिक्स कर रही हूँ। अगर आप ज़्यादा चीज़ खाना पसंद करते हो तो इसमें डाल सकते हो। अब हम इसे राउंड घुमाते हुए ऐसे गोल शेप दे देंगे। एकदम गोल बनाना है इसको ताकि ये दिखने में अच्छा दिखे। अब हम इसे क्या करेंगे, इसे हम कुकर में बनाएंगे। तो आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा, कुकर में बनाना है तो डो को, आटे के डो को एकदम हार्ड बनाना है। सॉफ्ट बनाएंगे तो कुकर में जाते ही चिपक जाएगा, तो इसलिए हमें इसे डो को हार्ड बनाना है। अब हम कुकर लेंगे, जिस कुकर में बनाना है उस कुकर में थोड़े से डालेंगे तेल। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने litti बनाया था गोल गोल एकदम, उस litti को इसमें डाल देंगे। एकदम एकदम सटा सटा कर नहीं डालना है, थोड़ा अलग अलग करके डालना है ताकि ये पकने के बाद चिपके ना, नहीं तो आप सटा सटा कर डालोगे, पास पास में डालोगे तो ये चिपक जाएगा। तो इसलिए थोड़ा दूरी करके ही हम इसे डालेंगे, थोड़ा सा दूरी करके ही हम इसे डालेंगे। दूर दूर पर रहेगा तो चिपकेगा नहीं इसे। तो सारे ये स्टफिंग को इसमें डाल देंगे, सारे litti को हम इसमें डाल देंगे। अब हम इसे गैस पर ले चलते हैं। आप लोगों को फिर से याद दिला दूं, मेरी recipe पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अब हमने इसमें रख दिया है litti को। अब बिना कुकर के ढक्कन के और बिना रबड़ के हम इसे, कुकर के नहीं तो ढक्कन रहना चाहिए, नहीं तो रबड़ रहना चाहिए। अब हम इसमें बिना ढक्कन के, बिना बिना सीटी के और बिना रबड़ के हम इसे गैस पर रखेंगे। तो गैस पर करीब चार से पाँच मिनट के लिए हम ऐसे ही लो फ्लेम पर इसे पकाएंगे। लो फ्लेम चार से पाँच मिनट, चार से पाँच मिनट के बाद हम गैस पर इसका ढक्कन हटा कर देखेंगे। तो चार से पाँच मिनट के बाद हम ढक्कन हटाकर चेक कर ले रहे हैं। तो उलट पुलट देंगे, चार से पाँच मिनट हो जाएगा तो हम उलट पुलट देंगे ताकि एक साइड से ये अच्छे से पक गया है। तो हम इसे उलट पुलट देंगे ताकि ये चारों तरफ से पक जाए। अब फिर से हम इसमें ढक्कन लगा देंगे बिना सीटी के और बिना लीड के। अब हम इसे हिलाते हुए कुकर को पकाएंगे करीब तीस से पैंतीस मिनट के लिए, ताकि इसमें टाइम लगता है, तीस से पैंतीस मिनट टाइम लग जाएगा। तो तीस से पैंतीस मिनट हो जाने के बाद हम कुकर खोल के देख लेंगे।
टाइम लग जाता है तीस से पैंतीस मिनट इसमें इसको पकने के। और पकने के बाद ना एकदम एक फटा फटा सा दिखता है, इससे ये पता चलता है कि litti अच्छी तरीके से ये पक चुका है। तो तीस से पैंतीस मिनट हो चुके हैं। अब हम कुकर को थोड़ा हिला कर देख ले रहे हैं तो ये अच्छी तरीके से पक गए हैं। दिख सकता है, देख सक, देख सकते हैं आप लोग एकदम फट चुका है। तो इससे ये पता चलता है कि ये litti अच्छी तरीके से पक गया है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। तो देख सकते हैं आप लोग कितना अच्छा बनकर रेडी हुआ है। अगर आप लोग गांव में हो तो आप इसे आग पर पका सकते हो, लेकिन यहाँ आग नहीं है, मैं इसे तोड़कर दिखा रही हूँ। इतना अच्छा बनकर तैयार हुआ है, इतना क्रिस्पी और अंदर से एक स्टफिंग इतना अच्छा है। मैंने बोला था ना कि चीज़ इसी में मेल्ट हो जाएगा। तो अगर आप लोग ज़्यादा चीज़ खाना पसंद करते हो तो ज़्यादा चीज़ इसमें डाल सकते हो। अगर मेरी recipe आप लोगों की पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को like, share and subscribe please.